पाँच साल के एक बच्चे ने पेंटिंग बनाई। पाँच साल का बच्चा था, क्या बनाता? पेंसिल उठाई, नन्हे नन्हे हाथ थे, एक छोटा सा गोला बनाया, वो चेहरा हो गया, एक बड़ा सा गोला बनाया, वो पेट हो गया, दो सीधी लकीरें निकाल दी, वो हाथ हो गए, दो नीचे सीधी लकीरें निकाल दी, वो पैर हो गए। ये ड्राइंग वो बच्चा अपनी माँ को दिखाने ले गया। उसकी माँ की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने जब उसके बच्चे ने उनसे पूछा कि ये कैसी बनी है, तो उनको समझ ही नहीं आया कि वो अपने उस पाँच साल के बच्चे को जवाब क्या दें। वो माँ, पेनी होल्डर उनका नाम है, और वो फेसबुक पर लिखती हैं कि तस्वीर देखकर मुझे समझ ही नहीं आया कि गर्व करूं या शर्म से मर जाऊं। बाकी बातें बाद में, पहले आपको वो पेंटिंग दिखाते हैं। ये उस बच्चे की पेंटिंग है। तस्वीर में नीचे की ओर, यानी जहाँ पे प्राइवेट पार्ट्स होते हैं, वहाँ पर लाल रंग का एक धब्बा बना हुआ है। ये उसकी माँ है। माँ ने बच्चे से पूछा कि इस लाल निशान का क्या मतलब है, तो उस बच्चे ने बड़े ही सहज ढंग से कहा कि ये आपके पीरियड है माँ। पेनी को जब से उनका सबसे छोटा बच्चा पैदा हुआ था, उसके बाद से pulmonary embolism की शिकायत हो गई थी। ये एक तरह की बीमारी है जिसमें फेफड़ों की तरफ जाती धमनियों में ब्लॉकेज हो जाता है। इसे क्लियर करने के लिए खून को पतला करने की दवाइयाँ दी जाती हैं। ऐसे में जब किसी महिला को पीरियड होता है तो वो खून भी पानी की तरह बहने लगता है। पेनी को पीरियड में बहुत तकलीफ हो जाती थी। कई बार ऐसा भी हुआ कि उनका बच्चा टॉयलेट में था और उसकी मौजूदगी में ही उन्हें बाथरूम में घुसकर खून साफ करना पड़ा। उनका बच्चा, ये उसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, ये वो बच्चा है जिसने पेंटिंग बनाई थी। वो अपनी माँ को इस हालत में देखकर परेशान हो जाता था। एक दिन उसने पूछा भी, तब उसकी माँ ने उसे और अपने दूसरे बच्चों को, जो उनकी तीन संतानें हैं, उनको पीरियड के बारे में बताया। जब इन बच्चों को पीरियड के बारे में पता चला तो वो बार-बार अपनी माँ से पूछते थे कि क्या वो ठीक हैं। पेनी खुद बताती हैं कि उनके बच्चे उनका बहुत ख्याल रखते हैं और उन्हें मुसीबत में देखकर परेशान हो जाते हैं। कोई भी बेटा परेशान ही होगा। जब पेनी को मालूम पड़ा कि ड्राइंग में लाल निशान उनके पीरियड को दिखाने के लिए है तो उनका दिल भर आया। उन्होंने अपने बच्चे से कहा कि ये बहुत सुंदर है। बच्चे ने जवाब दिया कि माँ, मुझे लगा कि आपको ये पसंद आएगा। आप इस बच्चे का चेहरा देखिए और उसने जो पेंटिंग बनाने के बाद बात कही है, आप उसकी बात देखिए। ये हुई पेनी की बात। अब इनको एक किनारे रखते हैं और बात करते हैं अपनी सोसाइटी की, भारतीय समाज की, जहां लड़कों को तो छोड़ दीजिए, हमारे घर में लड़कियों तक को उनके पीरियड आने की बात के बारे में नहीं बताया जाता है। उन्हें पता ही नहीं होता है कि क्या चीज़ है। कई लड़कियां ऐसी होती हैं जिन्हें पहली बार अपनी अंडरवियर में खून देखने पर लगता है कि उन्हें कोई जानलेवा बीमारी हो गई है और अब वो मर जाएंगी। बड़े होने पर वो अपने भाई और पिता से, परिवार के दूसरे लोगों से पीरियड छिपाती हैं। पेट में दर्द होता है तो कहती हैं कि पेट खराब हो गया है या गैस की तकलीफ है। हमारे यहाँ घरों में पैड भी छिपा कर लाए जाते हैं।
पीरियड इस पे बात करना टैबू है हमारे यहाँ, हमारे यहाँ या शायद दुनिया के कई और भी देशों में हो, लेकिन हम अपनी बात करेंगे। हमारे यहाँ अधिकतर लड़कों को नहीं पता होता है कि पीरियड्स में लड़कियों की स्थिति क्या होती है। इंटरनेट पर आज के दौर में हमारे यहाँ बताते हैं कि शायद चौंतीस परसेंट इंटरनेट लिटरेसी है, उसके बाद भी कईयों को इंटरनेट चलाना नहीं आता है, कुछ भी उल जुलूल शेयर करते रहते हैं। फेसबुक पर हज़ारों ऐसी वेबसाइट्स के फेसबुक पेज हैं जिन पर वो बताते हैं कि जब लड़कियां पीरियड्स में हों तो उनके साथ किस तरह बिहेव करना चाहिए। आप उनको गर्म पानी की बॉटल ला कर दीजिए, आप उनके साथ सलीके से बात कीजिए। वो अगर रिएक्ट करती हैं इमोशनल, उस समय हार्मोन्स बहुत ज़्यादा रिलीज़ हो रहे होते हैं, इमोशनली अगर रिएक्ट करती हैं तो आपको उस समय उन बातों को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ जो लड़के होते हैं उनको इन सारी चीज़ों के बारे में कभी नहीं बताया गया होता है। जब वो इस तरह की चीज़ें पढ़ते हैं, इस तरह की चीज़ें जानते हैं, तब ये लगता है कि ये किस तरह की लड़कियाँ होती हैं, ये कहाँ से मंगल ग्रह से आई हुई लड़कियाँ हैं कि, और ये कौन सी सिचुएशन है कि उसमें इनके साथ इतनी इतने सलीके से बिहेव किया जाए। क्योंकि उन्होंने अपने घर में, मैं बात कर रहा हूँ मेरे जैसे लड़कों की जो अपने घर से बाहर रह रहे हैं या गाँव गाँव वगैरह में भी अपने घर में जो लड़के रहते हैं उनके साथ भी उनको नहीं पता होता है कि उनकी बहन या उनकी माँ किन परिस्थितियों से गुजरती हैं। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, करीब आठ साल पहले, आठ साल पहले जब मुझसे, मेरा छोटा सा शहर है, वहाँ पे जब मुझसे पैड्स लाने के लिए कहे गए तो मुझे अब पता है कि मुझसे पैड्स मंगाए गए थे। तब मुझे एक कागज़ पर एक नाम लिख के दे दिया गया था और मुझसे बस ये कहा गया था कि जाओ इसको ले आओ। मैं दुकान पर गया, मेडिकल स्टोर पर गया, उस दुकानदार ने जो हमेशा मेरे कई बार पन्नी मांगने पर भी वो दवाई के लिए पन्नी पॉलीथीन नहीं देता था, उस दिन उसने एक कागज़ लिया, अखबार, उसमें उसको पैड्स को लपेटा और मुझसे कहा कि जाओ ले जाओ। मैं आया, मैंने घर पे वो थमा दिया। उसके बाद न मैंने कभी पूछा, वो जो प्रोसेस था वो इतना गोपनीय तरह का था कि मैंने कभी नहीं पूछा कि ये क्या था। बाद में धीरे धीरे चीज़ें समझ में आई। ये अकेले मेरे का किस्सा नहीं है, ये मेरे जैसे बहुत सारे लड़कों का जो कहीं ना कहीं उनको नहीं पता होता है कि ये क्या चीज़ें हैं। ज़रूरत है लड़कों को ये समझाने की। लड़कियों की स्थिति, आज बात होती है कि पैड्स का यूज़ क्यों नहीं होता है, या लड़कियां पीरियड्स में उनकी तबीयत क्यों ख़राब हो जाती है, या सरकार को उनके उनके लिए क्या करना चाहिए। इस तरह की तमाम बातों से बढ़ के सबसे पहले अपने घर से शुरुआत करनी होगी। अपने घर के लड़कों को बताना होगा कि पीरियड्स क्या होते हैं, उस दौरान लड़कियों की क्या कंडीशन होती है, उनको किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। उसके बाद जब हम ये जो पेनी जैसा लड़का यहाँ पर आपको दिख रहा है, जब इस जब हम अपने लड़कों को बताएंगे कि पीरियड्स क्या होते हैं, तब वो बहनों, दोस्तों और माओ के प्रति ज़्यादा समझदार और ज़्यादा संवेदनशील महसूस कर पाएंगे। इसके लिए इसके लिए सबसे पहले हमें बाहर की गंदगी दूर करने के बजाय या जिस चीज़ को हम गंदगी मानते हैं उसकी गंदगी अपने दिमाग से निकालनी होगी, तब हम अपनी सोसाइटी को कुछ बेहतर बता बना पाएंगे। ये जो लड़का आपने अभी देखा, इसने हमें The Lallantop को एक मौका दिया कि हम आपको पीरियड्स के बारे में बताएं, आपको बताएं कि कैसे चीज़ें काम करती हैं और हमें उनके लिए कितना संवेदनशील होने की ज़रूरत है। The Lallantop आपको आगे भी इस तरह की चीज़ों के बारे में बताता रहेगा।
अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो हमारा देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारा फेसबुक पेज लाइक कीजिए, हम आपको इसी तरह के अपडेट्स लगातार देते रहेंगे। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बगल में घंटी बनी होगी, आप उसको दबा दीजिएगा तो आपको नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहेंगे जब भी हम लोग कोई नया वीडियो डालेंगे। और बने रहिए हमारे साथ। आप लोग, आप हमारे रीडर्स, आप हमारे व्यूअर्स, आप ही हमारी ताकत हैं। आप लोगों के ज़रिए ही हम इस तरह के मैसेज बाकी लोगों तक पहुंचा सकते हैं। इस इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये है The Lallantop, मैं हूं विशाल, मिलते रहेंगे।